Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम जो है केवीएस सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट कर रहे थे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम पिछले वीडियो में टिश्यू चैप्टर जो है हमारा, उसको हम कंप्लीट कर चुके हैं। उसमें हम जो है प्लांट टिश्यू, एनिमल टिश्यू, इसके बारे में एनसीईआरटी, उसका समरी और उसमें जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चन है, मैंने क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवा दिया। कम से कम मैंने 25-25 क्वेश्चन वहाँ पे प्रैक्टिस करवाया है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं सेल, जो हमारा सेल चैप्टर है, इसको हम यहाँ पे आज कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं ये बता दूं, आप लोग वीडियो देख तो लेते हैं लेकिन आप कोई रिस्पॉन्स नहीं देते हैं, मतलब आपको समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है, इसको आप ज़रूर बताया करिए। तो फ्रेंड्स, और आप पूरी वीडियो देखिएगा, क्योंकि अगर आप आधा अधूरा देखेंगे तो कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, इसलिए आप पूरा वीडियो देखिए। मैंने क्वेश्चन को हिंदी इंग्लिश यानी बाईलिंगुअल रखा है और यहाँ पे कम से कम थर्टी क्वेश्चन हम करेंगे लास्ट में, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पे उसका देखते हैं एनसीईआरटी क्या-क्या बोलती है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं क्या-क्या करेंगे हम इसमें कवर। तो सबसे पहले हम देखेंगे सेल के बारे में, फिर देखेंगे कंपोनेंट ऑफ सेल यानी उसका क्या-क्या कंपोनेंट है, उसके बाद देखेंगे सेल ऑर्गेनेल्स। तो देखिए फ्रेंड्स, कंपोनेंट ऑफ सेल में हम plasma membrane, cell wall, nucleus, cytoplasm इसको देखेंगे। और सेल ऑर्गेनेल में endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, mitochondria, plastid, vacuole, nucleus. देखिए आप सोचेंगे न्यूक्लियस यहाँ भी यहाँ भी, तो फ्रेंड्स न्यूक्लियस जो है वो सेल ऑर्गेनेल भी है और वो कंपोनेंट भी है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा आप। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो सेल है हमारा, इसको, इसका डिफिनीशन क्या है। Cell is structural and functional unit of life, यानी जब भी कोई आपसे पूछे व्हाट इज सेल, तो सेल क्या है, सेल जो है किसी भी लाइफ की यानी जीवन की संरचनात्मक या फिर क्रियात्मक यूनिट है, यानी इकाई है, या फिर हम इसको बोल सकते हैं smallest unit of living organism, मतलब ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की सबसे छोटी इकाई है। देखिए फ्रेंड्स, सेल जो है ये लैटिन वर्ड से लिया गया है, इसका मीनिंग होता है आ लिटिल रूम, और ये किसने कहा था, रॉबर्ट ब्राउन ने। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एनसीईआरटी में दिया हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले cell was first discovered by Robert Hooke, कब, सोलह सौ पैंसठ में। तो देखिए यहाँ पे जो भी ये डेट दिया गया है इससे क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि डेट से क्वेश्चन बहुत कम ही पूछा जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले सेल जो है वो डिस्कवर किया गया था रॉबर्ट हुक के द्वारा, और इन्होंने जो सेल को कवर किया था वो डेड सेल था, और ये थिन स्लाइस ऑफ कार्क इसको ये मतलब स्टडी कर रहे थे, वहाँ से इन्होंने इसकी खोज की थी। तो अगर आपसे पूछे कि cell was first discovered by, तो आप बोलेंगे रॉबर्ट हुक। लेकिन अब देखिए अगर आपसे बोले कि डिस्कवर्ड फ्री लिविंग सेल यानी जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, तो वो की थी लिविंग, लिवेन हॉक ने। देखिए अगर आपसे मतलब डायरेक्टली ऐसे ही पूछे cell was first discovered by, तो रॉबर्ट हुक बताएंगे। और अगर आपसे पूछे कि जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, तो आप लिवेन हॉक बताएंगे। और देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो दिया गया है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को डिस्कवर किसने किया था, यानी न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। अब देखिए यहाँ पे क्या है, रॉबर्ट हुक, यहाँ पे क्या है, रॉबर्ट ब्राउन। तो आप दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी और रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की खोज की थी। तो इसको फ्रेंड्स आप ध्यान रखना। अब देखिए यहाँ पे परकिंजे जो थे, इन्होंने किसकी खोज की थी? इन्होंने खोज नहीं की थी, इन्होंने एक टर्म दिया था, यानी कॉइंड टर्म, यानी एक टर्म दिया था जिसको हम बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म, यानी जीव द्रव्य। देखिए friends, cell is basic unit of life, यानी सेल जो है वो लाइफ की बेसिक यूनिट है, यानी मूलभूत इकाई है। ये किसने कहा था? स्लाइडेन एंड स्वान ने कहा था। लेकिन all cell arises from pre existing cell, यानी सभी सेल पहले से उपस्थित सेल के द्वारा एराइज होती है, ये किसने कहा था? ये कहे, ये बोले थे वर्चो। किसने? वर्चो ने। अब देखिए डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो फ्रेंड्स देखिए ये एनसीईआरटी में दिया गया है कि डिस्कवरी ये जो हुई थी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, ये 1940 ईस्वी में हुई थी, तो इसको आप याद कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे देखते हैं ओवरव्यू ऑफ सेल। तो सबसे पहले देखिए सेल जो है वो अलग-अलग शेप के होते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी एनसीईआरटी में मेंशन है आरबीसी, आरबीसी जो होता है ये राउंड एंड बाई कॉन्केव होता है। और जो न्यूरॉन होता है, न्यूरॉन क्या है, ये जो हमारा नर्व सेल है वो नर्वस सिस्टम में जो हम न्यूरॉन पढ़ते हैं इसकी एक इकाई होती है, यूनिट होती है, उसको हम नर्व सेल बोलते हैं। तो वही है हमारा न्यूरॉन। देखिए ये कैसा होता है, ये लॉन्ग होता है एंड ब्रांच्ड होता है। तो फ्रेंड जब हम इसको कवर करेंगे तो वहाँ पे हम नर्व सेल का, न्यूरॉन का डिटेल में स्ट्रक्चर देखेंगे, तो ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि वहाँ पे वो लॉन्ग कैसे है और ब्रांच्ड कैसे है। अब देखिए फ्रेंड्स साइज यहाँ पे देखिए जितनी भी सेल्स होती हैं अलग-अलग साइज की होती हैं, ऐसा नहीं है कि जितने भी सेल होते हैं सेम साइज के हैं। तो सबसे पहले देखिए माइकोप्लाज्मा जो कि सबसे स्मॉलेस्ट सेल है और इसकी जो साइज है वो कितनी है, 0.3 माइक्रोमीटर इन लेंथ। और देखिए ऑस्ट्रिच एग जो होता है वो लार्जेस्ट आइसोलेटेड सिंगल सेल होता है। और कभी भी आपसे अगर पूछे नर्व सेल जो है मतलब लॉन्गेस्ट सेल इन ह्यूमन, अगर आपसे लार्जेस्ट पूछे तो आप ऑस्ट्रिच एग बताएंगे, लेकिन अगर आपसे लॉन्गेस्ट पूछे तो आप नर्व सेल बताएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स लॉन्गेस्ट लार्जेस्ट, कोई भी लार्ज, लार्ज मीन्स बड़ा, जैसे हम इसको बड़ा बोल सकते हैं, लेकिन लॉन्ग किसको बोलते हैं, जब कोई चीज़ इस तरह से लंबी, लंबी, लॉन्ग मीन्स लंबा, लेकिन लार्ज मीन्स बड़ा। तो फ्रेंड्स अगर इस तरह से है तो वो, और हमारा नर्व सेल कैसे होता है, हम ऐसे देखते हैं ना, उसमें ऐसे, रुकिए एक मिनट, ऐसे हम देखते हैं उसमें ब्रांच्ड होता है जिसको हम डेंड्राइट बोलते हैं, उसके बाद ऐसे उसमें एक्सॉन होता है, फिर यहाँ पे हमारा नोड होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से वो लंबाई में होता है, लेकिन ऑस्ट्रिच एग कैसे होता है, ऑस्ट्रिच एग तो कुछ ऐसा होता है ना, तो इसको हम लंबा नहीं बोलेंगे, इसको हम बड़ा बोलेंगे। तो ये क्लियर हो गया होगा। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे सेल जो है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है हमारा यूनिसेलुलर, एक होता है हमारा मल्टी सेलुलर। तो फ्रेंड्स यूनिसेलुलर जो होता है वो सिंगल सेल, यानी जिसमें सिंगल सेल होंगे उसको हम यूनिसेलुलर बोलेंगे, और जिसमें मल्टी मल्टी मतलब मेनी, मल्टी मीन्स क्या होता है मेनी सेल, यानी जिसमें ढेर सारे सेल होंगे उसको हम क्या बोलेंगे मल्टी सेलुलर। अब फ्रेंड्स हमारे एनसीईआरटी में एक लाइन दिया गया है कि multi cellular organism show division of layer labour. अब friends show division of labour इसको हम बोलते हैं श्रम विभाजन। अब इसका क्या मतलब होता है फ्रेंड्स, जो हमारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे हम लोग क्या हैं मल्टी सेलुलर हैं, तो हम हमें अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग ऑर्गन पाए जाते हैं। जैसे हमारे डाइजेशन के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है, रिप्रोडक्शन के लिए रिप्रोडक्टिव सिस्टम पाया जाता है, एक्सक्रीशन के लिए एक्सक्रीटिव सिस्टम है, इसी तरह से रेस्पिरेशन के लिए रेस्पिरेटरी सिस्टम है। तो फ्रेंड्स मतलब अलग-अलग जब ऑर्गेन मतलब अलग-अलग ऑर्गन अलग-अलग काम करते हैं तो इसी को हम बोलते हैं डिवीजन ऑफ लेबर, यानी श्रम विभाजन। तो फ्रेंड्स अगर आपसे पूछे कि कौन सा सेल यानी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर दोनों में से कौन श्रम विभाजन यानी डिवीजन ऑफ लेबर दिखाता है, तो वो है फ्रेंड्स मल्टीसेलुलर। तो इसको आप ध्यान रखना। देखिए यहाँ पे can perform all basic function, यानी जो सिंगल सेल होता है यानी जो यूनिसेलुलर होता है वो सिंगल सेल से बना है, और इसमें जो है सिंगल सेल ही सभी प्रकार के फंक्शन यही करता है। जैसा आप देखेंगे एनसीईआरटी में दिया गया है अमीबा का जैसे मूवमेंट हो गया, डाइजेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, उसमें सभी जो है सिंगल सेल के द्वारा ही किया जाता है। तो फ्रेंड्स हमारा सिंगल सेल का एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएगा यूनिसेलुलर का, अमीबा हो जाएगा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया, क्लेमिडोमोनास। तो इसको आप फ्रेंड्स याद रखना क्योंकि एग्जाम्पल जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स जो मल्टीसेलुलर है different part of body perform different function, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए इसका एग्जाम्पल क्या है, सम फंजाई, प्लांट, एनिमल। तो इसको फ्रेंड्स आप ध्यान रखना। देखिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, तो देखिए फ्रेंड्स सेल थ्योरी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो आपसे ये सब नहीं पूछेगा कि जर्मन बोटेनिस्ट थे या ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे, ये सब छोड़िए आप। आप बस इतना ध्यान दीजिए जो सेल थ्योरी थी ये स्लाइडेन और स्वान के द्वारा दिया गया था। और देखिए फ्रेंड्स स्लाइडेन जो थे उन्होंने प्लांट टिश्यू देखा था, उसमें इन्होंने खोज किया। जैसे observe large number of plant cell and propose plant are made up of different type of cell. और फ्रेंड्स जो स्वान थे इन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अब देखिए observe large number of animal cell, जो स्लाइडेन थे इन्होंने प्लांट सेल को ऑब्जर्व किया था और जो स्वान थे इन्होंने एनिमल सेल को ऑब्जर्व किया था। और इन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में बताया था और स्लाइडेन ने प्लांट टिश्यू के बारे में बताया था। और देखिए फ्रेंड्स स्वान हाइपोथेसिस क्या थी, all plant all plant and animal cell compose of cell and cell product. और स्लाइडेन स्वान ने Not able to explain how new cell arise, यानी जो सेल थ्योरी थी हमारी जो स्लाइड एंड स्वान के द्वारा दी गई थी, उन्होंने ये एक्सप्लेन नहीं किया कि मतलब न्यू सेल कैसे एराइज होता है। तो उसी के बाद जो है रुडोल्फ वर्चो जो थे, इन्होंने अपनी एक मॉडिफाइड सेल थ्योरी दी, जिसमें इन्होंने कहा कि ओमनी सेलुला ई सेलुला, यानी all cell arise from pre existing cell, omni cellula e cellula. तो इसको आप ध्यान रखना, ये किसका स्टेटमेंट है, रुडोल्फ वर्चो का। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम देखते हैं component of cell. Component of cell में हम सबसे पहले देखते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी जब भी हम प्लांट सेल को ऑब्जर्व करेंगे तो सबसे बाहरी लेयर जो होगा वो होता है हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। फ्रेंड्स, इस कुछ इस तरह से होता है हमारा प्लांट सेल। इसमें हमारा वैक्यूल होता है, न्यूक्लियस होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं और प्रोटोप्लाज्म होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। इस तरह से इसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल होते हैं। तो हमारा जो ये सबसे बाहरी लेयर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और फ्रेंड्स, इससे भी बाहर एक कवरिंग पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं क्या, सेल वॉल। तो इसको हम बाद में देखेंगे अभी। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम सेल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये outer most covering of cell, तो मैंने अभी आपको बताया जो प्लांट सेल होता है उसका सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग होता है ये। Separate content of cell from its external environment, यानी जो भी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट है, मान लीजिए अगर ये सबसे बाहरी कवरिंग है, यहाँ से कोई भी चीज़ आएगा तो सबसे पहले इसको कौन रोकेगा, ये सेल रोकेगी। तो वही बोला कि separate content of cell from its external environment, allow or permit entry and exit of some material. देखिए फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए आपका घर है तो आपके घर में सबसे पहले क्या होता है, दरवाज़ा लगा होता है। तो दरवाज़ा क्या करता है, कोई भी व्यक्ति आएगा तो सबसे पहले वो दरवाजे पे आएगा, खटखटाएगा, फिर अगर आप दरवाज़ा खोलेंगे फिर वो अंदर जाएगा। मतलब आप क्या कर रहे हैं, किसको अंदर आना है किसको बाहर जाना है, ये आप सेलेक्ट कर रहे हैं। मतलब कौन आएगा कौन नहीं आएगा ये आपके ऊपर है। तो कुछ इसी तरह से होता है हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये क्या करता है फ्रेंड्स, जो भी मटेरियल्स होते हैं, मतलब किसको प्लांट के अंदर आना है किसको बाहर जाना है, इसको डिसाइड करने वाला कौन होता है, हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसीलिए मतलब prevent movement of some material, और किसी किसी मटेरियल को ये रोक भी देता है, मतलब अंदर नहीं जाना है, जो भी अनडिजायरेबल मटेरियल होंगे प्लांट के लिए उसको ये बाहर रोक देगा। इसीलिए हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं, सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, यानी ये सेलेक्ट करता है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो मूवमेंट होता है C O two and O two का, C O two and O two move across cell membrane by process, जिसको हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन। अब फ्रेंड्स डिफ्यूजन क्या होता है, सबसे ये मतलब क्वेश्चन है कि व्हाट इज डिफ्यूजन। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं, अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई मटेरियल है जो कि यहाँ पे उसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यहाँ पे कुछ है जिसकी कंसंट्रेशन क्या है, लो है, तो क्या होता है, कभी भी मतलब कोई भी पार्टिकल हाई रीजन से लो रीजन की तरफ मूव करता है, कोई भी पार्टिकल हाई रीजन से लो रीजन की तरफ मूव करता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, डिफ्यूजन क्या होता है, डिफ्यूजन का काम क्या होता है। Diffusion play important role in gaseous exchange या फिर वाटर एक्सचेंज, यानी जो भी हमारे सेल में सी ओ टू या ओ टू, ये क्या हो गए, गैसेस हो गए, और वाटर, इसके, इसके एक्सचेंज को यानी gaseous exchange and water exchange, इसको कौन, अ, रिस्पॉन्सिबल होता है इसके लिए, डिफ्यूजन। अब देखिए friends, water obeys law of diffusion, अभी मैंने आपको बताया कि वाटर और गैसेस का मूवमेंट डिफ्यूजन के थ्रू होता है। लेकिन फ्रेंड्स जब वाटर का मूवमेंट हम पढ़ते हैं, वाटर का डिफ्यूजन, तो उसको हम एक नाम दे देते हैं उस प्रोसेस को, जिसको हम बोलते हैं ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस। देखिए फ्रेंड्स, ऑस्मोसिस अफेक्टेड बाय, यानी ये किस पर निर्भर करता है, affected by amount of substance dissolve in water, यानी वाटर में कौन कितना मटेरियल, कौन सा मटेरियल कितनी मात्रा में डिजॉल्व है, इस बात पे निर्भर करता है क्या, ऑस्मोसिस। तो आपसे ये, आप ये मान के चलिए यहाँ पे जि-, जितनी भी लाइन दी गई है, यहाँ एक एक लाइन से क्वेश्चन बनेगा। तो आप अगर आपको कोई क्वेश्चन मतलब कोई भी लाइन ना समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वैसे मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा वाटर का डिफ्यूजन है उसको हम क्या नाम दे देते हैं, ऑस्मोसिस। और ऑस्मोसिस किस बात पे डिपेंड करता है कि मतलब वाटर में कोई भी मटेरियल जो है कितनी मात्रा में है, मतलब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, उस पर ये निर्भर करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, एनसीईआरटी का ये सबसे कंफ्यूजिंग, सबसे कंफ्यूजिंग पॉइंट है, जिसमें हम देखते हैं hypotonic solution, isotonic solution, hypertonic solution. अब एनसीईआरटी एक क्वेश्चन पूछती है, what would happen if we put an animal cell और plant cell in a solution of sugar और सॉल्ट। यानी अगर हम एनिमल सेल या प्लांट सेल को किसी सॉल्यूशन में, ऐसे सॉल्यूशन में जिसमें चीनी हो या फिर नमक हो, उसमें अगर हम डाल दें तो क्या होगा। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले मैं एनसीईआरटी की वो लाइन दिखाती हूँ जहाँ पे इसके बारे में लिखा गया है। तो देखिए ये है एनसीईआरटी का question, what will happen if we put animal cell और plant cell in a solution of sugar और सॉल्ट इन वाटर। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन चीज़ें होंगी। देखो लिखा है ना, one of the following three things could happen. यहाँ पे तीन चीज़ें हो सकती हैं, मतलब तीन घटनाएँ हो सकती हैं। सबसे पहला देखिए, आप बस पढ़िए एक बार इसको, हो सकता है ये आपको ना समझ में आए, लेकिन मैं आपको जरूर इसे समझा दूँगी अभी। देखिए, if the medium surrounding of the cell has higher water concentration than the cell, meaning that the outside solution is very dilute, the cell will gain water by osmosis. Such a solution is known as hypotonic solution. Water molecule are free to pass across the cell membrane in both direction, but more water will come into the cell than will leave. The net overall result is the Water enter the cell, the cell is likely to swell up. हो सकता है आपको इसमें कुछ भी नहीं समझ में आया होगा या फिर आ भी सकता है समझ में, लेकिन चलिए इसको हम एक बार अच्छे से देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मैं एनसीईआरटी की लाइन से ही समझाने की कोशिश करूंगी। अभी एनसीईआरटी का जो हम लाइन पढ़े उसमें क्या बोला, देखिए इसमें बोला कि if the medium surrounding the cell has a higher water concentration. देखो if the medium surrounding the cell has the higher water concentration than the cell. अब देखिए ये मान लीजिए यहाँ पे क्या है हमारा, ये है हमारा सेल, और सेल किस में रखा गया है, किसी भी वाटर मतलब किसी भी शुगर सॉल्यूशन में या फिर सॉल्ट सॉल्यूशन में, ये शुगर या सॉल्ट सॉल्यूशन में रखा गया है। अब एनसीईआरटी बोल रही है अगर बाहर का यानी ये जो मीडियम है अगर यहाँ पे हायर वाटर कंसंट्रेशन होगा, यानी यहाँ पे हायर वाटर कंसंट्रेशन होगा, तो देखिए फ्रेंड्स हायर वाटर कंसंट्रेशन का क्या मतलब है। मान लीजिए आप एक, एक गिलास ले लीजिए, इसमें चीनी डाल दीजिए, चीनी के टुकड़े डाल दीजिए, अब आप इसमें पानी डाल दीजिए। अगर इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होगी, मतलब पानी ज़्यादा मात्रा में है, शुगर जो है वो कम मात्रा में है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, हायर वाटर कंसंट्रेशन। अगर चीनी ज़्यादा मात्रा में हो जाएगी और पानी कम मात्रा में हो जाएगी तो हम क्या बोलेंगे, लोअर वाटर कंसंट्रेशन। वहाँ पे तो चीनी की मात्रा बढ़ जाएगी ना, यानी सोल्यूट, वहाँ सोल्यूट की कंसंट्रेशन हाई हो जाएगी और वाटर की कम हो जाएगी। लेकिन अगर पानी ज़्यादा है तो हायर वाटर कंसंट्रेशन, तो इसको आप ध्यान रखना। तो देखिए यहाँ पे हमारा सेल हो गया और जिस मीडियम में रखा गया है सेल, ये हो गया हमारा मीडियम। अब देखिए हायर वाटर कंसंट्रेशन, और अगर हायर वाटर कंसंट्रेशन होगा तो solution very dilute, dilute means तनु बोलते हैं जिसको, मतलब मान लीजिए चीनी ज़्यादा पानी कम है तो वो बहुत गाढ़ा होगा, लेकिन अगर पानी ज़्यादा है चीनी कम है तो वो बहुत हल्का होगा, मतलब लिक्विड जैसा होगा। तो वही है solution very dilute, dilute means बोलते हैं तनु, तनु मीन्स हल्का। तो देखिए तो फिर फ्रेंड्स देखिए हायर वाटर कंसंट्रेशन होगा तो लो अमाउंट ऑफ सोल्यूट होगा और सॉल्यूशन वेरी डाइल्यूट होगा। ये तीन पॉइंट याद रखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। Higher water concentration, solution very dilute, low amount of solute. मैंने इतने अच्छे से समझाया, आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या होगा, मैंने अभी आपको बताया डिफ्यूजन क्या है, higher region to lower region, movement किधर होगा, higher region to lower region. तो फ्रेंड्स क्या होगा, यहाँ पे हमारा हाई कंसंट्रेशन है तो हमारा मतलब यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन है तो क्या होगा, जो भी पार्टिकल है वो सेल में इंटर करेगा।
तो फ्रेंड्स डिफ्यूजन क्या है? ऐसा तो है नहीं कि कोई एक सबस्टांस वो केवल अंदर ही जाएगा, मतलब ऐसा तो नहीं है हम केवल खाते ही जाएं खाते ही जाएं, हम एक्सक्रीट ना करें उस मटेरियल को, ऐसा नहीं होता ना। तो ये सेल जो है यहाँ पे सबस्टांस जाएगा भी और बाहर आएगा भी, लेकिन देखिए फ्रेंड्स क्या हो रहा, यहाँ पे हाई वाटर कंसंट्रेशन है तो यहाँ से मटेरियल ज़्यादा मात्रा में जाएगा, लेकिन अंदर से मटेरियल जो बाहर आएगा वो कम मात्रा में आएगा। तो फ्रेंड्स क्या है, यानी जो सेल इंटर कर, यानी जो सबस्टांस इंटर कर रहा है सेल में वो मोर, यानी वो मोर है, वो ज़्यादा है। तो क्या होगा, जब भी पानी किसी चीज़ में ज़्यादा मात्रा में जाएगा तो वो चीज़ स्वेल कर जाएगा, वो फूल जाएगा। तो आप देखिए, अगर ये आपको नहीं समझ में आ रहा, आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे करिए, फिर से देखिए, लेकिन ये आपको समझना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा और आएगा, अगर आपको नहीं समझ आएगा तो आप नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स आप इसको समझिए ताकि आप क्वेश्चन को अच्छे से कर सकें। तो देखिए फ्रेंड्स, हायर वाटर कंसंट्रेशन होगा, सॉल्यूशन वेरी डाइल्यूट होगा, लो अमाउंट ऑफ सोल्यूट होगा। तो पानी जो है बाहर से अंदर ज़्यादा मात्रा में जाएगा तो क्या होगा, सेल जो है वो स्वेल कर जाएगा। हो सकता है आपको ये समझ में आ गया होगा। देखिए हमारा नेक्स्ट है आइसोटोनिक सॉल्यूशन। ये हमारा आइसोटोनिक सॉल्यूशन। अब देखिए फ्रेंड्स, आइसोटोनिक सॉल्यूशन में क्या होगा, जो हमारा वाटर कंसंट्रेशन है और जो सोल्यूट का कंसंट्रेशन है वो दोनों, वो दोनों सेम होगा। यानी सेल के अंदर भी जो कुछ है और सेल के बाहर यानी मीडियम में जो है वो उन दोनों की कंसंट्रेशन क्या होगी, सेम होगी। यहाँ पे no net movement of water, यानी आप सोचिए अगर मतलब किसी के पास कम है वो ज़्यादा से लेगा, ठीक है, अगर किसी के पास कम है वो ज़्यादा से लेगा, लेकिन अगर दोनों के पास, दोनों के पास बराबर बराबर है तो कोई किसी से क्यों लेगा क्यों देगा ना। तो वही है, मतलब अगर दोनों की कंसंट्रेशन सेम है तो no net movement of water, no net movement of water का क्या मतलब है, ऐसा नहीं कि यहाँ पे वाटर मूवमेंट नहीं होगा। इसका मतलब ये है जितनी मात्रा में अंदर जाएगा उतनी मात्रा में ही अंदर से बाहर भी आएगा, यानी दोनों इक्वल हो जाएगा। मैंने आपको पाँच रुपये दिए, आपने मुझको पाँच रुपये दिए, दोनों इक्वल हो गया, क्योंकि अभी भी मेरे पास पाँच रुपये, अभी भी आपके पास पाँच रुपये, तो दोनों इक्वल हो गया। सेम वही कहानी है, जितना अंदर जाएगा उतना बाहर भी आएगा, यानी दोनों इक्वल रहेगा। तो cell will stay same size, इसको ध्यान देना, cell will stay same size. जब वहाँ पे ज़्यादा कुछ हो ही नहीं रहा तो वो सेम साइज रहेगा। तो ये तो ईजी था, ये आप, आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए friends, hypertonic solution. Hypertonic solution में क्या होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए low concentration of water, low concentration of water, अभी मैंने आपको बताया जब पानी कम होगा, चीनी ज़्यादा होगा, सॉल्यूशन गाढ़ा होगा, यानी कंसंट्रेट होगा, तो solution very concentrate and how, um, high amount of solute. Solute क्या होता है, जिसको हम उसमें डालते हैं पानी में, यानी चीनी को डाल रहे हैं तो चीनी सोल्यूट होगा, नमक को डाल रहे हैं तो नमक सोल्यूट होगा। तो फ्रेंड्स अगर पानी कम है तो हाई अमाउंट ऑफ सोल्यूट, यानी low concentration of water, high amount of solute. अब फ्रेंड्स क्या होगा, यहाँ पे जो हमारा कंसंट्रेशन ऑफ वाटर यहाँ पे लो है, लो। तो मैंने क्या बताया डिफ्यूजन में क्या होता है, हमारा वाटर जो है वो भी डिफ्यूजन के थ्रू ही मूव करता है, लेकिन हम उस प्रोसेस को क्या नाम देते हैं, ऑस्मोसिस नाम दे देते हैं, उसको एक स्पेशल नाम दे देते हैं और उसको हम क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस बोलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा, अंदर जो है वो कंसंट्रेट है और जो वाटर है वो मतलब लो कंसंट्रेशन ऑफ वाटर है, तो जो अंदर का मटेरियल है वो बाहर ज़्यादा मात्रा में आएगा, क्योंकि higher region to lower region आएगा, यानी जो आने वाला अंदर से बाहर आने वाला ये ज़्यादा मात्रा में होगा, लेकिन बाहर से जो अंदर जाएगा वो कम मात्रा में होगा, यानी बाहर आने वाला मटेरियल जो है वो मोर है। तो क्या होगा, जब सेल के अंदर से कोई चीज़ ज़्यादा मात्रा में बाहर आ जाएगी तो सेल क्या होगा, वो सिकुड़ जाएगा, यानी श्रिंक कर जाएगा। तो आप ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बनेगा और पक्का बनेगा, और ज़्यादातर इन दोनों पे बनेगा, हाइपो हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक पे बनेगा। आइसोटोनिक पे तो कम चांस है बनने के, लेकिन हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक पे ज़्यादा से ज़्यादा चांस है इस पे क्वेश्चन बनेगा। और आपसे यही पूछेगा कि मतलब अगर हायर वाटर कंसंट्रेशन है, सोल्यूशन मतलब डाइल्यूट है, लो अमाउंट ऑफ सोल्यूट है, तो सेल पे क्या होगा। तो आप क्या बोलेंगे, जब आपको पता रहेगा कि मतलब हायर वाटर कंसंट्रेशन, आपसे ये मीडियम दे के पूछेगा, मीडियम में ऐसा है, सेल में ऐसा है, फिर क्या होगा, फिर आपको बताना पड़ेगा किसमें स्वेलअप होगा, किसमें श्रिंक होगा और किसमें सेम रहेगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया होगा प्लीज़ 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 फीडबैक देना मत भूलना। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, Osmosis is a special case of diffusion through a selectively permeable membrane, जो कि मैंने आपको बता दिया। ऑस्मोसिस एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है, जैसे हम देखते हैं ना absorption of water by plant root, यानी जो हमारा रूट के द्वारा वाटर एब्जॉर्प्शन होता है वो ऑस्मोसिस के थ्रू ही होता है। अगर आपसे कभी भी पूछ ले कि ऑस्मोसिस एग्जाम्पल क्या है तो absorption of water by plant root है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वही, अब अब ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए हाइपोटोनिक सॉल्यूशन का केस है। If the medium has exactly the same water concentration as the cell, यानी सेल में जो कंसंट्रेशन है और वाटर का मतलब मीडियम का जो कंसंट्रेशन है वो दोनों क्या है, सेम है। There will be no net movement, यहाँ पे कोई भी मूवमेंट नहीं होगा वाटर का across cell membrane. Such a solution known as isotonic solution. Water crosses the cell membrane in both direction, यानी दोनों डायरेक्शन में सेल जाएगा, सॉरी दोनों डायरेक्शन में वाटर जाएगा। But amount going in the same as the amount going out, यानी अंदर जाने वाला अमाउंट जो है बाहर आने वाला जो अमाउंट है वो सेम है। There is no overall movement of the water, यहाँ पे नेट ओवरऑल मूवमेंट का वही मतलब है कि किसी भी डायरेक्शन में ज़्यादा या कम नहीं होगा, दोनों दोनों में सेम होगा। The cell will stay the same size, देखिए यहाँ पे लिखा है cell will cell will stay the same size. तो फ्रेंड्स और नेक्स्ट देखिए यहाँ पर भी वही है, मीडियम If the medium has a lower concentration of water than the cell, meaning that it is very concentrated solution, cell will lose water by osmosis, such a solution known as hypertonic. Again water crosses the cell membrane in both direction, but this time more water leaves the cell, more water leaves the cell, यानी ज़्यादातर पानी जो है वो सेल को छोड़ देगा, then enters it, therefore the cell will shrink, cell will shrink. तो फ्रेंड्स इसको आप ध्यान रखना, हाइपरटोनिक में सेल विल श्रिंक। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, हमारा नेक्स्ट जो कंपोनेंट है सेल का वो क्या है, cell wall lies outside the plasma membrane. तो अभी मैंने आपको बताया ये है हमारा प्लांट सेल, तो जो ये हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर जो कवरिंग होगी उसको हम क्या बोलते हैं, cell wall. Mainly composed of cellulose, जो कि सेलुलोज से बना होता है, रिजिड होता है, non living component, component of cell होता है, यानी रिजिड होता है यानी कठोर होता है, तो ये नॉन लिविंग होता है। जैसे हमने पढ़ा था ना बार्क के बारे में टिश्यू में, वहाँ से। अब देखिए फ्रेंड्स माइकोप्लाज्मा जो है ये only prokaryotes without the cell wall, यानी ये एक प्रिमिटिव सेल है, प्रोकैरियोट है जिस, जिसमें कि केंद्रक न्यूक्लियर वाल नहीं पाया जाता है, और ये ऐसा प्रोकैरियोटिक सेल है जिसमें कि सेल वॉल नहीं पाया जाता, इसमें सेल वॉल नहीं पाया जाता है। इसको फ्रेंड्स आप ध्यान रखना, इसको मैं बाद में भी अभी आपको बताऊंगी। देखिए इसका फंक्शन, यानी सेल वॉल का फंक्शन क्या है, प्रोवाइड शेप टू सेल, यानी ये सेल को शेप प्रोवाइड करता है और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, help in cell to cell interaction due to plasmodesmata. यानी फ्रेंड्स हमारा जो सेल होता है, सेल से सेल में इंटरेक्शन के लिए भी कौन जिम्मेदार होता है, सेल वॉल, क्योंकि उसमें क्या होता है, प्लाज्मोडेस्मेटा होता है। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं न्यूक्लियस के बारे में। न्यूक्लियस देखिए फ्रेंड्स एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है कि किसी भी सेल को स्टेन करने के लिए क्या यूज होता है, सेफ्रिन सॉल्यूशन, या फिर उसी को हम क्या बोल देते हैं, मेथाइलिन ब्लू सॉल्यूशन। तो इसको आप एज आ इंफॉर्मेशन या एज आ फैक्ट याद रख लेना कि सेल को स्टेन करने के लिए सेफ्रिन सॉल्यूशन या उसी को हम मेथाइलिन ब्लू सॉल्यूशन बोलते हैं, इसका यूज किया जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे न्यूक्लियस के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले ये याद रखना, ये सबसे ज़्यादा मतलब पूछा जाता है कि ये डबल लेयर्ड है या फिर सिंगल लेयर्ड है। तो आप देखिए यहाँ पे न्यूक्लियस जो होता है हमारा, ये डबल लेयर्ड होता है, तो इसको आप भूलना नहीं। न्यूक्लियस जो है वो डबल लेयर्ड कवरिंग है, जिसको हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। देखिए जो भी सेल के बाहर था उसको हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं, जो भी न्यूक्लियस की आउटर कवरिंग है उसको हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो जो भी बाहर के तरफ में जो भी वाल होगा उसको हम मेम्ब्रेन ही बोलते हैं। तो न्यूक्लियर मतलब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का आउटर मेम्ब्रेन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, सेल का आउटर मेम्ब्रेन सेल मेम्ब्रेन, इस तरह से आप याद रखना। अब देखिए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हैज पोर्स, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। देखिए ये, ये जो यहाँ से गैप है यही है इसका पोर। इसके थ्रू क्या होता है, कोई भी मटेरियल अंदर जाता है बाहर आता है, इस तरह से, मतलब transfer of material inside nucleus या फिर न्यूक्लियस टू आउटसाइड इन साइटोप्लाज्म। यानी जो हमारा सेल होता है इस तरह से, तो ये सेल के अंदर भी न्यूक्लियस होता है, यहाँ पे वैक्यूल होता है, और जो यहाँ भरे होते हैं वो क्या होते हैं, साइटोप्लाज्म होते हैं। तो न्यूक्लियस से बाहर आता है या फिर न्यूक्लियस के अंदर जाता है कोई भी मटेरियल। अब देखिए न्यूक्लियस कंटेन क्रोमोसोम, हमारा जो न्यूक्लियस है ये क्रोमोसोम कंटेन करता है। हमारा जो न्यूक्लियस होता है ये क्रोमोसोम कंटेन करता है, यानी इसमें क्रोमोसोम पाया जाता है और उसमें उसका एक बिगड़ा हुआ रूप जिसको हम क्रोमेटिन बोलते हैं। अब ये क्रोमेटिन और क्रोमोसोम में अंतर क्या होता है, क्रोमोसोम जो होता है, जब भी ये क्रोमेटिन जो है, जैसे क्रोमेटिन ऐसे उलझा हुआ होता है, लेकिन जब ये ऐसे सुलझ जाता है इसको हम बोलते हैं क्रोमोसोम। बस इतना सा फर्क है दोनों में। देखिए फ्रेंड्स, अब न्यूक्लियस का फंक्शन, सॉरी सॉरी सॉरी, देखिए न्यूक्लियस का फंक्शन क्या है, central role in cellular respiration, sorry reproduction, यानी जो ये केंद्रक होता है, हमारा न्यूक्लियस होता है, ये सेलुलर रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। और ये देखिए determining the way the cell will develop, यानी सेल को कैसे डेवलप करना है ये डिटरमाइन करने का काम करता है न्यूक्लियस करता है। ये इसमें किस प्रकार से सहायक है इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगी। आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ भी छूटेगा नहीं, हमारा एनसीईआरटी में जितना भी दिया है हम सब कुछ कवर करेंगे यहाँ पे। आप देखेंगे फ्रेंड्स, मैंने हर एक चैप्टर के लास्ट में अभी जो हाल ही में एनवीएस में क्वेश्चन पूछा गया था मैंने सब अटैच किया यहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स, न्यूक्लियस यानी न्यूक्लियस के बेसिस पे हम यहाँ पे दो प्रकार के देखते हैं ऑर्गेनिज्म। सबसे पहले देखिए, एक तो होता हमारा प्रोकैरियोट, एक होता हमारा यूकैरियोट। देखिए फ्रेंड्स, न्यूक्लियस के बेसिस पे है, तो जिसमें न्यूक्लियस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, यूकैरियोट। देखिए इसको आप तोड़ के देखिए, प्रो, प्रो मीन्स क्या होता है, प्रिमिटिव, कैरियोट्स मीन्स क्या होता है, कैरियन, कैरियन मीन्स होता है न्यूक्लियस, you means क्या होता है, ट्रू, कैरियन मीन्स क्या होता है, न्यूक्लियस, यानी ट्रू न्यूक्लियस, यानी जिसमें ट्रू न्यूक्लियस है, जिसमें न्यूक्लियस है उसको हम क्या बोलते हैं, यूकैरियोट, यानी प्रेजेंस ऑफ न्यूक्लियस, जिसमें न्यूक्लियस है उसको हम यूकैरियोट बोलते हैं। अगर न्यूक्लियस होगा तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी होगा। ठीक उसी तरह से इसमें absence of nuclear membrane and nucleus, यानी न्यूक्लियस नहीं रहेगा तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी नहीं रहेगा, यानी जिसमें न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है उसे हम यूकैरियोट बोलते हैं, जिसमें न्यूक्लियस एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है उसे हम प्रोकैरियोट बोलते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इसका साइज यानी जो प्रोकैरियोट होता है उसका साइज होता है जनरली वन टू टेन माइक्रोमीटर। मैंने आपको बताया था एनसीईआरटी हमेशा कभी भी अगर इस तरह से कुछ लिखती है ना, वहाँ पे हमेशा जनरली वर्ड जरूर लगा देती है, यानी वो, वो चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं है, मतलब ninety nine point nine nine percent सही है लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं है, वहाँ पे एक्सेप्शन हो सकता है, ऐसा एनसीईआरटी मानती है, इसलिए वहाँ पे हमेशा वो जनरली वर्ड लगाती है। अब देखिए साइज जनरली लार्ज, आ, मतलब यूकैरियोट जो होता है उसका साइज कितना से होता है, फाइव टू हंड्रेड माइक्रोमीटर। तो ये आप फ्रेंड्स या, याद रखना। अब देखिए यहाँ पे जो प्रोकैरियोट्स है इसमें क्रोमोसोम सिंगल होता है, लेकिन हमारा जो यूकैरियोट है उसमें ढेर सारे क्रोमोसोम पाए जाते हैं, यानी मोर देन वन क्रोमोसोम। यहाँ पे membrane bound cell organelle absent, यहाँ पे membrane bound cell organelle present. Membrane bound cell organelle में हम क्या क्या बोलते हैं, mitochondria, chloroplast, plastid, endoplasmic reticulum, ये सब यानी यहाँ पे पाए जाते हैं लेकिन यहाँ पे नहीं पाए जाते हैं। फ्रेंड्स याद रखना प्रोकैरियोट में राइबोसोम पाए जाते हैं, इसको आप याद रखना। ये तो हमारा प्लांट सेल हो गया, आप इसको देख लीजिए स्ट्रक्चर इसका एक बार। यहाँ पे इस तरह से हमारा वैक्यूल होता है और आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, वैक्यूल की वजह से जो ये न्यूक्लियस है ये देखिए इधर आ जाता है कोने के साइड में। यानी कभी भी अगर आपसे बोले कि प्लांट सेल में न्यूक्लियस सेंट्रल में होता है, सेंटर में होता है, तो ये रॉन्ग है। न्यूक्लियस जो है वो सेंटर में नहीं होता, वो पेरीफेरी होता है, यानी साइड के साइड में होता है। देखिए यहाँ जो ये मटेरियल भरा है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। ये हमारा न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस में न्यूक्लियोलस हो गया, और न्यूक्लियस से अटैच होते हैं जो कुछ स्ट्रक्चर उसको हम क्या बोलते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए ये क्लोरोप्लास्ट हो गया, ये फिर इंटरमीडिएट फिलामेंट हो गया, ये वैक्यूल हो गया हमारा, और यहाँ पे ये पेरोक्सिसोम हो गया, amyloplast, cell membrane, cell wall. तो ये सब आप याद रखना। यहाँ पे देखिए गोल्गी बॉडी हो गया, ये राइबोसोम। तो आप इसका स्ट्रक्चर एक बार अच्छे से ऑब्जर्व कर लेना ऐसे कि इसमें क्या क्या है। फ्रेंड्स एक बार याद रखना, जो हमारा एनिमल सेल होता है वहाँ पे सेल वॉल नहीं पाए जाते हैं। ये देखिए हमारा न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर ये है, अच्छे से यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। ये हमारा न्यूक्लियोलस, क्या है, न्यूक्लियोलस। फ्रेंड्स याद रखना जो प्रोकैरियोट होता है उसमें न्यूक्लियोलस की जगह क्या होता है, न्यूक्लियोइड होता है। क्या होता है, न्यूक्लियोइड। तो ये आप याद रखना। अब ये देखिए ये है हमारा क्रोमेटिन। ये देखिए कैसे ये उलझा हुआ धागे जैसा है, यानी इंटेंगल्ड थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर इसको हम बोलते हैं। जब यही स्ट्रक्चर ऐसे अच्छे से फॉर्म हो जाता है इसको हम क्रोमोसोम बोल देते हैं। तो ये आप याद रखना, ये डिवीजन के समय पे होता है। देखिए फ्रेंड्स ये न्यूक्लियोलस हो गया, इसमें जो भी मैट्रिक्स यानी मटेरियल जो भरा होता है उसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोल देते हैं। ये हो गया न्यूक्लियर पोर हो गया। और ये देखिए फ्रेंड्स न्यूक्लियर लेमिना, लेमिना को ही हम वाल बोलते हैं, सॉरी उसके नीचे की एक पार्ट है। ये है हमारा nuclear envelope, envelope means wall. ये देखिए न्यूक्लियस से ही अटैच होता है क्या हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये भी पूछा जाता है कि न्यूक्लियस से अटैच्ड कौन सा ऑर्गेनेल्स होता है, तो होता है हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा क्रोमोसोम। अगर आप सिलेबस देखेंगे ना तो वहाँ पे लिखा गया है chromosome ist its structure and size, ऐसे करके लिखा है, तो इसको भी हमको पढ़ना है। देखिए क्रोमेटिन मटेरियल, जब यही क्रोमेटिन मटेरियल कंडेंस हो जाता है तो इसको हम क्या बोल देते हैं, क्रोमोसोम। अब ये देखिए क्रोमोसोम कुछ इस ऐसे होता है, इस तरह से इसमें आर्म्स होते हैं, दो छोटे छोटे आर्म होते हैं, दो बड़े बड़े आर्म होते हैं। और यहाँ पे जो ये, यहाँ पे ये कोने पे इसके इंड पे पाया जाता है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, टीलोमरेज बोलते हैं। इसका जो शॉर्ट आर्म है इसको हम पी आर्म बोलते हैं, इसका जो लॉन्ग आर्म है इसको हम क्यू आर्म बोलते हैं। अगर आपको ना याद आए तो आप एक चीज़ याद रख लेना, शॉर्ट यानी पी पहले आता, पी क्यू ऐसे करके पी पहले आता है। जब हम ए बी सी डी पढ़ते हैं पी पहले आता है, यानी जो पहले आएगा वो छोटा होगा, जो बाद में आएगा वो बड़ा होगा। कुछ ऐसे करके रिलेट कर लेना, या फिर ऐसे डायरेक्टली याद रखना, जो बड़ा है वो क्यू है, जो छोटा वाला आर्म है वो पी आर्म है। यहाँ पे इसको हम टीली टीलोमरेज बोलते ही हैं। और ये फ्रेंड जो सेंटर में होता है जहाँ से ये अटैच होते हैं इसको हम सेंट्रोमियर बोलते हैं। और ये हमारा ये जो जो दोनों ये आर्म होता है इसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड। ये जो हमारा आर्म होता है यानी ये और ये, ये और ये, इसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड बोलते हैं। तो ये भी आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा सेंट्रोमियर है, ये इसके लोकेशन के आधार पे ये जो क्रोमोसोम है ये अलग अलग तरह से होता है। देखिए सेंट्रोमियर लोकेशन, अगर सेंट्रोमियर मिडिल में होगा, जैसा अभी हमने स्ट्रक्चर में देखा यहाँ मिडिल पे होगा, तो हम इसको क्या बोलते हैं, मेटासेंट्रिक। और जब ये मेटासेंट्रिक होगा, जब यहाँ से ये अलग होगा तो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर होगा। फ्रेंड्स जब हम सेल डिवीजन पढ़ते हैं वहाँ पे एक पढ़ते हैं मेटाफेज, एक पढ़ते हैं एनाफेज। जो क्रोमोसोम के मार्फोलॉजी को दर्शाता है वो होता है हमारा मेटाफेज, और जो उसको एनाटॉमी को दिखाता वो होता हमारा, यानी उसके शेप को दिखाता वो होता हमारा एनाफेज। तो सेल डिवीजन वैसे तो चैप्टर में दिया नहीं है, लेकिन सॉरी वो सिलेबस में नहीं दिया है, लेकिन हम फिर भी लास्ट में इसको कर लेंगे। जितना सिलेबस में दिया है उसको सबसे पहले करेंगे। जो भी उसके थोड़ा बहुत बचे, मतलब बचे हुए टॉपिक होंगे जो ऐसा लगेगा कि एग्जाम में आ सकता है, उसको हम लास्ट में करेंगे। तो देखिए अगर सेंट्रोमियर मिडिल में है मेटासेंट्रिक तो वो वी शेप का होगा। आप देखिए ना ऐसे भी लिखते हैं, तो आप ऐसे अगर ये बीच से डिवाइड हो गया, कोई चीज़ ऐसे जुड़ा है तो हाफ हाफ होगा ना, तो ये वी शेप हो जाएगा। इसको आप ध्यान रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा, अगर सेंट्रोमियर कहाँ होगा, बिटवीन मिडिल एंड इंड, यानी ये ये मिडिल है और ये इंड उसके साइड में होगा, यानी कुछ ऐसे होगा, तो हम इसको क्या क्या बोलते हैं, सब मेटासेंट्रिक। फिर यहाँ पे ये किस शेप का होता है, यल शेप, ऐसे लिखते हैं ना यार, तो देखो कुछ यल शेप जैसा है। फिर देखिए फ्रेंड्स क्लोज टू इंड, अगर वो क्लोज टू इंड यानी इंड के थोड़ा पास होगा उसको हम क्या बोलते हैं, एक्रोसेंट्रिक। और इसका शेप कैसा होता है, जे शेप। देखो जब हम ऐसे लिखते हैं जे, ऐसे ये वाला, मतलब छोटे लेटर वाला देखना, ये होगा जे।
तो हम इसको जे बोल देते हैं। अब देखिए एट एंड, अगर ये एकदम एंड पे होगा तो हम इसको क्या बोलते हैं, टीलोसेंट्रिक, यानी टेल पे होगा। टेल कहाँ होता है, एंड पे, यानी टेल पे होगा टीलोसेंट्रिक। फिर इसको हम क्या बोलते हैं, आई शेप, यानी यहाँ भी स्मॉल वाला देखना, आई ऐसे लिखते हैं ना, ऐसे, तो ये आई शेप हो जाएगा ऐसे। तो फ्रेंड्स आप इसका शेप याद रख लेना, किस किस केस में कौन सा शेप है इसका, ऐसे याद रख लेना इसको। देखिए नेक्स्ट है हमारा chromosome. Chromosome visible at rod shape structure only when the cell is about to divide, यानी जब सेल, सेल को डिवाइड करना होता है तो ये किस शेप में दिखता है, रॉड शेप में दिखता है ऐसे। तो ये आप ध्यान रखना, क्रोमोसोम रॉड शेप में कब दिखता है, जब ये डिवाइड करना होता है इसको, तब, उसके पहले नहीं। फ्रेंड देखिए सबसे important, most important, composed of, यानी सेल किससे सॉरी क्रोमोसोम किससे मिलकर बना होता है, डीएनए एंड प्रोटीन से मिलकर बना होता है। डीएनए क्या है friends, functional segment of DNA called gene, यानी जो डीएनए का फंक्शनल सेगमेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, जीन। जीन क्या करता है, ये हमारे करेक्टर को पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर करता रहता है। देखिए in a cell which is not dividing, जो मतलब डिवाइड नहीं करना है, DNA is present as a part of chromatin material. मतलब अगर इसको डिवाइड करना है तो अभी हमने पढ़ा था ना, जब डिवाइड करना है तो क्रोमेटिन जो है वो सुलझ जाता है, उसको हम क्रोमोसोम बोल देते हैं। In a cell which is not dividing, यानी जब उसको डिवाइड नहीं करना होता तो डीएनए जो है वो क्रोमेटिन मटेरियल के रूप में होता है। जब डिवाइड करेगा तो क्रोमो वही क्रोमेटिन वही क्रोमोसोम है, बस उसके स्ट्रक्चर में थोड़ा सा डिफरेंट है। यानी जब वो क्रोमेटिन फॉर्म में होगा तो डीएनए इसका मटेरियल होगा, जब वो क्रोमोसोम के पार्ट में होगा तो डीएनए इसका इसका मटेरियल होगा। समझ एक बात। देखिए क्रोमेटिन मटेरियल क्या है, entangled mass of thread like structure, वही अभी जो हमने न्यूक्लियस में देखा था वही है। अब देखिए when your cell is about to the the chromatin gets organise in the cell, यानी जब सेल को डिवाइड करना होता है, यहाँ पे छूट गया अबाउट टू डिवाइड, तो chromatin get organise in chromosome. यहाँ पे फ्रेंड्स आप ध्यान रख लेना, when your cell is about to divide, यहाँ पे डिवाइड वर्ड रहेगा। देखिए नेक्स्ट है हमारा साइटोप्लाज्म। फ्रेंड्स साइटोप्लाज्म क्या है, अभी हमने देखा था जो हमारा सेल है उसके अंदर में जो भी मटेरियल भरा हुआ होता है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं, यानी fluid content inside plasma membrane, उसको हम क्या बोलते हैं, cytoplasm contain many specialised cell organ, यानी जो भी ये इसमें जो भी भरा हुआ, जैसे मान लीजिए एक टब ले लीजिए, उसमें पानी भर लीजिए, अब उसमें ढेर सारा चीज़ आप उसमें डाल दीजिए, उसमें मान लीजिए आप घर के बर्तन को डाल दीजिए, कुछ कपड़े डाल दीजिए, कुछ और टॉयज डाल दीजिए, तो आप क्या बोलेंगे, सारा कुछ पानी में है ना। तो उसी तरह से मान लीजिए ये हमारा सेल मेम्ब्रेन है, इसमें क्या है, जो भी मटेरियल भरा हुआ है और जो भी न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम है, वो सब इसमें स्पेशलाइज्ड सेल ऑर्गन पाए जाते हैं। वही बोल रहा है कि contain many specialised cell organ, तो इसको आप ध्यान रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा सेल ऑर्गेनेल। अब हम यहाँ पे आ गए हैं अपने सेल ऑर्गेनेल पे। सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस करेंगे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
तो फ्रेंड्स मैंने अभी आपको बताया था जो हमारा न्यूक्लियस है उसी से लगा हुआ होता है क्या हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ऐसे करके। तो endoplasmic reticulum arise from nuclear membrane. Structure क्या होता है फ्रेंड्स? सिस्टर्नी होता है, ट्यूब्यूल होता है, वेजिकल होता है। वेजिकल मीन्स जब ये गोल आकार में होता है, ट्यूब्यूल मीन्स जब ये ऐसे ट्यूब जैसा होता है, और सिस्टर्नी मीन्स जब ये ऐसे होता है नॉर्मली। तो फ्रेंड्स सिस्टर्नी जो होता है उसी पे राइबोसोम पाए जाते हैं। ध्यान रखना, ट्यूब्यूल और वेसिकल पे राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं, केवल सिस्टर्नी पे पाए जाते हैं। सिस्टर्नी जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, और जो ट्यूब्यूल होता है वो synthesis of lipid and sterol करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये एनवीएस के प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया था कि मतलब इन प्रोटीन सिंथेसिस और यानी फैट, वहाँ पे फैट दिया था, फैट को लिपिड ही बोलते हैं। फैट सिंथेसिस में कौन हेल्पफुल होता है, वहाँ पे ऑप्शन में mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum ऐसे करके दिया हुआ था। तो आप ध्यान रखना, प्रोटीन सिंथेसिस और फैट सिंथेसिस में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हेल्पफुल होता है। और देखिए फ्रेंड्स, वैसे आपसे ये डायरेक्टली नहीं पूछेगा कि सिस्टर्नी होता है ये होता है, इतना ज़्यादा अंदर नहीं जाएगा, वो ऊपर से ही पूछेगा कि बस प्रोटीन सिंथेसिस और लिपिड सिंथेसिस कौन करता है, तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आप बस इतना याद रखना। अब देखिए जो हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसमें क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम पाए जाते हैं। अब देखिए किस पे, जिस पे राइबोसोम पाया जाएगा उसको हम क्या बोलेंगे, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी R E R, rough endoplasmic reticulum. जिस पे नहीं पाया जाएगा उसको हम क्या बोलेंगे, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी एस ई आर। अब देखिए जो आर ई आर है अभी हमने ऊपर पढ़ा, वो compose of cisternae, ribosome present, ribosome present है तभी तो ये रफ है, और यहाँ पे राइबोसोम एब्सेंट है, कंपोज्ड ऑफ ट्यूब्यूल। और ये देखिए ये है प्रोटीन सिंथेसिस और ये helpful in fat and lipid synthesis. ये देखिए कंटिन्यूअस विथ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से जो लगा हुआ होता है वो हमारा रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। न्यूक्लियस से अटैच तो इंडोप्लाज्मिक होता है, लेकिन अगर ये पूछ ले कि उससे कौन सा भाग होता है तो हम बोलेंगे आर ई आर, यानी रफ इंडोप्लाज्मिक होता है। अब देखिए फ्रेंड्स जो हमारा स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो arise from R E R, यानी जो हमारा स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो आर ई आर से ही एराइज होता है। मतलब ये हमारा न्यूक्लियस हो गया, यहाँ से हमारा निकलेगा रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो इसी से लगा हुआ तो एस ई आर होता ना, यानी ये इसी से एराइज हो रहा है, तो इसको आप ध्यान रखना। अब देखिए friends function of E R, इसको तो हम पढ़ ही लिए, देखिए देख लीजिए एनसीईआरटी की line. Serve as channel for transport of material, यानी स्पेशली प्रोटीन, यानी ये स्पेशली प्रोटीन के लिए चैनल की तरह काम करता है। फंक्शन है cytoplasmic framework providing provide a structure for some biochemical activities, यानी ये कुछ बायोकेमिकल एक्टिविटीज के लिए भी फ्रेमवर्क तैयार करता है। देखिए protein and lipid help in building the cell material, important line, ये भी एनबीएस में आया था। प्रोटीन और लिपिड जो है वो किसमें हेल्प करता है, तो ये friends building the cell membrane, cell membrane में हेल्पफुल होता है। लेकिन वहाँ पे ये ऐसे नहीं पूछा था डायरेक्टली, वहाँ पे स्टेटमेंट दिए थे। जैसा कि मैं आपको हमेशा बता रही हूँ कि हमारा सिलेबस बोलता तो है कि हमको एनसीईआरटी पढ़नी है, वो भी सिक्स टू टेन पढ़नी है, लेकिन वो बोला है कि हम कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग चेक करेंगे, यानी आपको बस ऐसे नहीं रट लेना है कि बस protein lipid help in building the cell membrane, ऐसे करके रटना नहीं है, आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे वो चार ऑप्शन देगा और फिर ऑप्शन कैसे देगा, A only, A B only, A B C D only, all, ऐसे करके फिर आप कंफ्यूज, आपको दो पता दो नहीं पता ना, फिर हो गया काम, फिर नहीं बनने वाला क्वेश्चन। इसलिए आपको एक एक लाइन पता होनी चाहिए जिससे कि आप क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाएँ। अब देखिए friends, process known as membrane biogenesis, यानी जो ये प्रोटीन और लिपिड जब सेल मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन करते हैं तो उस प्रोसेस को हम मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस बोलते हैं। यानी बायोजे-, बायोजेनेसिस मीन्स क्या होता है, किसी भी चीज़ का निर्माण करना, तो ये मेम्ब्रेन का निर्माण कर रहे हैं तो मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस हो गया, simple. Some protein and lipid function as enzyme and hormone, कुछ प्रोटीन और लिपिड ऐसे भी होते हैं जो कि एंजाइम और हार्मोन की तरह काम करते हैं। अब देखिए friends, S C R play a crucial role in detoxifying many protein and drug, यानी जो एस सी आर है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, वो बहुत सारे पॉइजन्स जो होते हैं हमारे शरीर में, जहर मतलब जो भी बन जाते हैं, ऐसा नहीं कि हम जहर खाएँगे तब, ऐसा नहीं, मतलब कुछ टॉक्सिक मटेरियल हमारे शरीर में बनते रहते हैं, उसको डीऑक्सीफाइंग करने के लिए कौन हेल्पफुल होता है, वो होता है हमारा एस सी आर यानी स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। देखिए फ्रेंड्स, ये चैप्टर बड़ा है, लेकिन आपको थक हार के जाना नहीं यहाँ से बाहर, नहीं तो आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला। आप पूरा वीडियो देखिए तभी आपका ये कुछ काम हो पाएगा यहाँ से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हम देखते हैं गोल्गी ऑपरेटस, यानी गोल्गी बॉडी भी इसी को हम बोल देते हैं। तो देखिए first described by Camillo Golgi in 1898, यानी ये कैमिलो गोल्गी के द्वारा सबसे पहले डिस्कवर किया गया था। तो आपको ऑप्शन में कैमिलो तो केवल देगा नहीं, जब भी देगा गोल्गी देगा जरूर, तो गोल्गी से गोल्गी को मैच कर देना। अब देखिए consist of a system of membrane bound vesicle arranged approximate parallel to each, यानी लगभग ये एक दूसरे के ऐसे पैरेलल में अरेंज होते हैं। क्या क्या अरेंज होते हैं, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल, वेसिकल भी बोल, बोल सकते हैं। तो इसके बारे में बात कर रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स, और कुछ जो होते हैं वो स्टैक से अटैच होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टर्नी। अब देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा न्यूक्लियस। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से क्या अरेंज हो रहा है हमारा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और देखिए उसके बाहर क्या है हमारा, ये हमारा गोल्गी बॉडी ये है।
तो देखिए जो हमारा न्यूक्लियस के साइड में है, जो जो भाग जो न्यूक्लियस के साइड में है उसको हम क्या बोलते हैं? सिस फेस, या फिर इसको हम कन्वेक्स या फॉर्मिंग फेस बोलते हैं। जो हमारा न्यूक्लियस न्यूक्लियस से दूर है उसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांस फेस या फिर कनकेव फेस या फिर maturing face. Away from nucleus, यानी जो कि न्यूक्लियस से कहाँ है? दूर है, उसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांस फेस, कनकेव फेस या फिर मैच्योरिंग फेस। लेकिन जो न्यूक्लियस के साइड में है, न्यूक्लियस के पास में है, उसको हम क्या बोलते हैं? सिस फेस, कन्वेक्स या फिर फॉर्मिंग फेस। देखो toward nucleus, vesicle from E R fuse with cis face of Golgi body. तो फ्रेंड्स इसको आप ध्यान रखना सारा पॉइंट। देखिए यहाँ पे जो है गोल्गी ऑपरेटस का फंक्शन दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे ये लाइन लिखा गया है एनसीईआरटी में, first discovered by Camillo Golgi, consist of a system of membrane bound vesicle जो कि फ्लैटेंड सेक्स होता है, arrange approximately parallel to each other in stacks called cisternae. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये है इसका फंक्शन, इसका फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए material synthesize near the E R यानी endoplasmic reticulum is packed and dispatched to various target inside and outside the cell through the Golgi apparatus. यानी जो मटेरियल ई आर के पास में सिंथेसाइज होता है उसकी पैकेजिंग और उसको डिस्पैच करने का काम किसका होता है? गोल्गी अपरेटस का होता है, यानी गोल्गी बॉडी का। Its function include the storage, modification, packaging of product in vesicle. In some cases complex sugar may be made from simple sugar. यानी कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं जहाँ पे कॉम्प्लेक्स शुगर सिंपल शुगर से बनाए जाते हैं और इसमें हेल्पफुल होता है कौन? Golgi apparatus. The Golgi apparatus is also involve in formation of lysosome. यानी जो हमारा गोल्गी ऑपरेटस होता है ये लाइसोसोम के फॉर्मेशन में भी हेल्पफुल होता है। तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा lysosome. Lysosome is a kind of waste disposal system of cell. NCERT की line important line, kind of waste disposal system of cell, help to keep the cell clear by digesting any foreign material. यानी जो भी हमारे सेल के अंदर कोई फॉरेन मटेरियल आएगा उसको क्लीन कर देता है ये, उसको डाइजेस्ट करके। यानी फॉरेन मटेरियल क्या होते हैं? जो कि अननेसेसरी होते हैं, यानी जो सेल के लिए हेल्पफुल नहीं होते हैं, तो उसको क्लियर करने का काम कौन करता है? Clean by digesting any foreign material. तो फ्रेंड्स देखिए lysosome are able to do this because they contain powerful digestive enzyme. यानी जो हमारा लाइसोसोम है वो जो है ऐसा क्यों कर पाता है, यानी वो इसको डाइजेस्ट क्यों कर पाता है? क्योंकि इसमें पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम होता है, जो कि किसके द्वारा बनता है, ये आपसे पूछा जाएगा कि जो हमारा लाइसोसोम होता है वो डाइजेस्ट करने में हेल्पफुल होता है, लेकिन वो एंजाइम जो है किसके द्वारा बनाया जाता है, यानी इसमें पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम तो है, लेकिन ये एंजाइम को बनाने में हेल्पफुल कौन होता है, तो उसमें हेल्पफुल होता है हमारा R E R, rough endoplasmic reticulum. तो इसको आप ध्यान रखना। तो देखिए फ्रेंड्स, एंजाइम जो होता है capable of break down all organic material, यानी जो भी ऑर्गेनिक मटेरियल है जो कि अननेसेसरी इसको कैपेबल होता है उसको ब्रेक डाउन करने में। अब देखिए फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट लाइन, लाइसोसोम को क्या कहा जाता है? सुसाइडल बैग ऑफ सेल। लेकिन क्यों इसको सुसाइडल बैग क्यों कहा जाता है, यानी आत्मघाती थैली, कोशिका की आत्मघाती थैली, यानी आत्महत्या कर लेती है खुद का। कैसे? During disturbance in cellular metabolism, यानी जब भी सेलुलर मेटाबॉलिज्म में कोई दिक्कत होता है तो क्या होता है, व्हेन सेल गेट डैमेज, यानी जब सेल डैमेज हो जाता है, लाइसोसोम में ब्रस्ट, लाइसोसोम फट सकता है and enzyme digest their own cell, यानी जब लाइसोसोम फट जाता है तो उसका एंजाइम जो है उसको अननेसेसरी समझ के उसी को डाइजेस्ट कर लेती है। हेंस लाइसोसोम कॉल्ड है सुसाइडल बैग ऑफ सेल, यानी जो इसकी एंजाइम है जो फॉरेन मटेरियल को डाइजेस्ट करती है, जब सेल डिस्टर्बेंस होता है तो इसका मटेरियल और लाइसोसोम ब्रस्ट हो जाता है तो एंजाइम ये सोचती है कि लग रहा है ये भी फॉरेन मटेरियल है, तो लाइसोसोम को ये एंजाइम खुद ही डाइजेस्ट कर लेती है, यानी इसी की एंजाइम इसी को डाइजेस्ट कर लेती है, इसीलिए हम इसको सुसाइडल बैग बोलते हैं, यानी आत्मघाती थैली बोलते हैं कोशिका की। देखिए friends, structurally lysosome are membrane bound sac filled with digestive enzyme. तो ये तो आपको पता ही चल गया, वो मेम्ब्रेन बाउंड सैक है और उसमें डाइजेस्टिव एंजाइम फिल होते हैं, भरे हुए होते हैं। देखिए नेक्स्ट है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, इंपॉर्टेंट, इसको हम क्या बोलते हैं? पावर हाउस ऑफ सेल। लेकिन क्यों इसको पावर हाउस तो बोलते हैं, लेकिन क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सिंथेसिस ऑफ एटीपी, एटीपी का निर्माण करती है, और एटीपी को हम क्या बोलते हैं? एटीपी को हम बोलते हैं एनर्जी करेंसी ऑफ सेल, यानी ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है। माइटोकॉन्ड्रिया सिंथेसिस करती है एटीपी का, एटीपी प्रोड्यूस करता है क्या? एनर्जी, इसलिए हम इसको एनर्जी करेंसी ऑफ सेल बोलते हैं। किसको? एटीपी को। देखिए mitochondria are strange organelle in the sense they have their own DNA and ribosome. अब इसका क्या मतलब है? माइटोकॉन्ड्रिया जो होती है स्ट्रेंज ऑर्गेनेल, यानी एक अजीब सी ऑर्गेनेल होती है। क्यों? बिकॉज, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया एक ऐसी सेल ऑर्गेनेल है जिसका खुद का डीएनए होता है और राइबोसोम होता है, और इसीलिए ये able to make their own protein, इसीलिए अपना खुद का प्रोटीन बनाने में हेल्पफुल होती है। पूरे सेल में केवल दो प्रकार के ऐसे सेल ऑर्गेनेल हैं जिनके पास खुद का डीएनए होता है और राइबोसोम होता है। एक तो हो गया हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरा अभी हम आगे पढ़ेंगे जो कि है हमारा प्लास्टिड। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका लोकेशन देख लेते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जो है in cytoplasm of all eukaryote, याद रखना प्रोकैरियोट में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाई जाती। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि प्रोकैरियोट में सेल ऑर्गेनेल एब्सेंट होते हैं, तो ये ओनली यूकैरियोट में पाई जाती है। लेकिन एक यूकैरियोटिक सेल ऐसा है जिसमें नहीं पाई जाती है, वो होता है हमारा आरबीसी। आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट होता है, कान खोल के सुन लो अच्छे से। आरबीसी में, सॉरी हाँ, आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट होता है, ध्यान रखना फ्रेंड्स। माइटोकॉन्ड्रिया की साइज क्या होती है, अब देखिए इसकी साइज को समझाने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया को बना लेते हैं हम। ऐसे हमारा माइटोकॉन्ड्रिया कुछ ऐसे होती है हमारी माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो डायमीटर है वो होता है zero point one two one micrometer, लेकिन इसका जो लेंथ होता है वो होता है टू टू फोर ऐसे, यानी इसका लेंथ जो है वो टू टू फोर माइक्रोमीटर, लेकिन इसका जो डायमीटर है zero point one two one micrometer होता है। तो इसको फ्रेंड्स आप याद रखना। अब देखिए इसका शेप जो होता है वो सिलेंड्रिकल या फिर सॉसेज शेप होता है। और देखिए number of mitochondria is higher in the cell with higher physiological activity, जिसको हम बोलते हैं, इसका एग्जांपल है मसल्स सेल। अब इसका क्या मतलब है, यानी फ्रेंड्स ऐसी सेल जो कि बहुत ज़्यादा फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी करती है उसमें माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा मात्रा में पाया जाएगा। अब इसके पीछे क्या लॉजिक है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया वहाँ पे ज़्यादा क्यों पाया जाएगा। मान लीजिए आप दौड़िए, खूब दौड़िए, खूब दौड़िए, खूब दौड़िए, एक्सरसाइज करिए, फिर क्या होगा, आपका मसल सेल खूब फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी करेगा, मतलब क्या होगा, उसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होगी। और एनर्जी बनाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, एनर्जी बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी बनाएगा, उस एनर्जी से मतलब हमारे मसल सेल को मिलेगी। इसीलिए फ्रेंड्स जब जब मतलब मसल सेल जो है वो सबसे ज़्यादा फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी करता है, इसीलिए जो माइटोकॉन्ड्रिया वहाँ पे ज़्यादा पाई जाएगी, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी बना सके और उसको जो उसकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सके। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसको इतना अच्छे से समझाया, इसको आप ध्यान रखना। देखिए फ्रेंड्स ये है स्ट्रक्चर हमारे माइटोकॉन्ड्रिया का, मैंने बहुत छोटा सा बनाया है। ये है आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन, और आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस होता है उसको हम बोलते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। इसके अंदर में आरएनए भी होता है फ्रेंड्स, मैट्रिक्स भी होता है, और जो जो ये उंगली जैसे स्ट्रक्चर दिख रही ना, इसको हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टी। क्रिस्टी क्या friends, folding of inner membrane to increase surface area. देखिए ये जो हमारा इनर मेम्ब्रेन है उसी की फोल्डिंग है, यानी वो ऐसे ऐसे फोल्ड हुआ ना इनर मेम्ब्रेन, तो क्रिस्टी क्या है, इनर मेम्ब्रेन की फोल्डिंग है। और इसका फंक्शन क्या है, यानी क्रिस्टी का क्या काम है, क्रिस्टी जो है सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। और फ्रेंड्स क्रिस्टी से ही लगा हुआ एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं एफ जीरो या एफ वन पार्टिकल, उसी को हम ऑक्सीसोम भी बोलते हैं। और देखिए फ्रेंड्स इसका काम क्या होता है, अब ऐसा नहीं कि माइटोकॉन्ड्रिया का कोई भी पार्ट एटीपी बना देगा। हमने पढ़ा ना एटी माइटोकॉन्ड्रिया क्या करती है, एटीपी सिंथेसिस। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया में अगर F zero F one particle नहीं होगा, यानी क्रिस्टी नहीं होगी, तो फिर थोड़े ना बनेगा एटीपी। यानी जो F one F zero particle है ये एपीटी सॉरी एटीपी सिंथेसिस एक एंजाइम होता है, उसके वो मतलब एक्टिविटी करता है तो वहाँ से एनर्जी प्रोड्यूस होता है। तो इसको फ्रेंड्स आप याद रखना। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा प्लास्टिड। प्लास्टिड, प्लास्टिक क्या होता है, लवक जिसको हम बोलते हैं। देखो यहाँ पे है ना, have their own DNA and ribosome, तो इसको आप याद रखना। दो ही ऐसे ऑर्गेनेल हैं, एक है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, एक है हमारा प्लास्टिड, जिसका खुद का डीएनए होता है और खुद का राइबोसोम होता है। देखिए present only in plant cell, plastid जो है वो ओनली प्लांट सेल में होता है। अगर आपसे कभी भी एनिमल प्लांट सेल में डिफरेंस पूछे तो आप ये बता सकते हैं, plant cell having the plastid and animal cell doesn't have the plastid, यानी एनिमल सेल में प्लास्टिड एब्सेंट होता है। अब देखिए on the basis of pigment, इसमें पिगमेंट होता है और उस पिगमेंट के आधार पे प्लास्टिड थ्री टाइप्स के होते हैं। एक होता है हमारा leucoplast, chromoplast, chloroplast. Chloro, chloro क्या होता है, ग्रीन होता है। क्रोमो क्या होता है, रेड ऑरेंज येलो होता है। ल्यूको क्या होता है, कलरलेस होता है। ल्यूको, ल्यूकोप्लास्ट क्या होता है फ्रेंड्स, कलरलेस होता है। कलरलेस क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे पिगमेंट एब्सेंट होते हैं। पिगमेंट एब्सेंट होते हैं यानी ग्रेनम भी एब्सेंट होंगे। और यहाँ ये स्टोरेज करता है, इसको अभी हम बाद में देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्रोमोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट कैसा होता है, कलर्ड होता है क्योंकि इसमें पिगमेंट प्रेजेंट होता है। और कौन सा पिगमेंट होता है, जैंथोफिल, जिसके मतलब यही जो है इसको रेड ऑरेंज येलो ये सब कलर प्रोवाइड करता है। जैसे हमारे फूल होते हैं, फल होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं ना, उसकी वजह क्या है, क्रोमोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट जो होती है, क्लोरो, इसमें क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल होता है इसलिए ये फोटोसिंथेसिस करता है। और ये कैसा होता है, ग्रीन कलर का होता है। तो क्रोमोप्लास्ट कलर तो होता है, कलर्ड होता है, लेकिन ग्रीन नहीं होता है। यहाँ पे सारे कलर होंगे लेकिन ग्रीन कलर जो होगा वो क्लोरोप्लास्ट में होता है। तो फ्रेंड्स इसको आप ध्यान रखना। देखिए जो हमारा ल्यूकोप्लास्ट है ये स्टोरेज का काम करता है और इसीलिए ये, ये भी थ्री टाइप्स का हो जाता है। एक है हमारा एमाइलोप्लास्ट, इलायोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट। जो एमाइलोप्लास्ट है ये स्टार का, स्टार्च का स्टोरेज करता है। जैसे हमारा राइस हो गया, पोटैटो हो गया, इसमें स्टार्च पाए जाते हैं ना, यानी इसमें कौन सा प्लास्ट मतलब प्लास्टिड होगा, ल्यूकोप्लास्ट होगा, एमाइलोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट। इलायोप्लास्ट में क्या होता है friends, store fat, fatty seed हो गया हमारा ग्राउंड नट, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। एल्यूरोप्लास्ट क्या करता है फ्रेंड्स, ये प्रोटीन का स्टोरेज करता है, जैसे हमारा पी, सोयाबीन, ये सब हो गए। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा internal organisation of plastid consist of numerous membrane larger embedded sorry layer embedded in a material called stroma. Internal organisation of plastid consist of numerous membrane. Friends अभी मैं आपको इसका फिगर दिखाती हूँ, चलिए बना देती हूँ यहाँ पे।
चलो अभी बाद में लास्ट में बनाई वहाँ पे दिखा देती हूँ। देखिए वैक्यूल सबसे पहले देख लीजिए। वैक्यूल क्या करता है friends? Storage sacs for solid और liquid content. Vacuole small size in animal cell, storage sac for solid और लिक्विड कंटेंट। यानी फ्रेंड्स जो हमारा वैक्यूल प्लांट सेल में पाया जाता है, ऐसे इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है स्टोरेज का। और ये किसका स्टोरेज करता है? सॉलिड या फिर लिक्विड कंटेंट का। Vacuole small size in animal cell, ये जो है एनिमल सेल में वैक्यूल स्मॉल होता है, लेकिन प्लांट में क्या होता है, ये बड़ा साइज का होता है, यानी लार्ज होता है। इसी वजह से, इसी की वजह से न्यूक्लियस जो है वो कॉर्नर पे आ जाता है। Plant cell have any large vacuole, यानी और प्लांट सेल जो है वो लार्ज वैक्यूल होता है इसके पास, जो कि मैंने अभी आपको बता दिया। Central vacuole of some plant cell में ऑक्यूपाई पचास से नब्बे परसेंट ऑफ सेल वॉल्यूम, यानी जो सेल होता है हमारा उसका पचास से नब्बे परसेंट तक वैक्यूल होता है केवल, और बाकी मटेरियल उसके दस परसेंट में होते हैं या फिर चालीस परसेंट में बोल सकते हैं। अगर पचास के हिसाब से मानेंगे तो चालीस परसेंट, अगर नब्बे के हिसाब से मानेंगे तो टेन परसेंट। देखिए फ्रेंड्स वैक्यूल मेम्ब्रेन जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट बोलते हैं। इसको आप ध्यान रखना। एक होता है हमारा सैप वैक्यूल जो कि प्लांट में पाया जाता है। कंट्रैक्ट, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल आप सुने होंगे जो कि अमीबा में पाया जाता है, जो कि ऑस्मो रेगुलेशन का काम करता है। जो फूड वैक्यूल होता है वो प्रोटिस्टा में पाया जाता है और ये स्टोरेज का काम करता है फूड के। तो फ्रेंड्स अमीबा जो है ये एक प्रोटिस्टा का ही प्राणी है, यानी एनिमल है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा क्लोरोप्लास्ट। क्या है फ्रेंड्स? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट अभी हमने पढ़ा ना, क्लोरोप्लास्ट क्या होता है? ग्रीन प्लास्टिड होता है। इसमें पिगमेंट होता है chlorophyll, carotene and xanthophyll. Pigment location, pigment location क्या है फ्रेंड्स? थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन, यानी पिगमेंट जो पाया जाता है वो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे पाया जाता है। इसकी साइज क्या है? Two to four micrometer diameter होता है और six to eight micrometer length होता है। लार्ज देन माइटोकॉन्ड्रिया, जो हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया से बड़ा होता है साइज में। नंबर आप देख लीजिए, वैसे कम चांस है पूछने के। सिंगल इन क्लो, क्लेमिडोमोनास, यानी जो क्लेमाइडोमोनास होता है उसमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो सिंगल होता है, यानी एक होता है। लेकिन बाकी जो ग्रीन सेल है जिसको मतलब हमारा जो पत्ती में पाया जाता है मीजोफिल सेल, उसमें ट्वेंटी टू फोर्टी क्लोरोप्लास्ट होते हैं। इसका शेप कैसा होता है? डिस्क होता है, plate like, reticulate, ribbon, oval, ये सब नहीं पूछेगा। देखिए ये है इस, इसका स्ट्रक्चर, ये हमारा क्लोरोप्लास्ट। तो अभी जो मैंने आपको बोला था वो मेम्ब्रेन ऐसे मतलब होता है, ये है। इसको हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स?
थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन, जो अभी मैंने आपको ऊपर बताया, ये ईटीएस में हेल्प करता है। और ये देखिए यहाँ पे ये ये जो है इसको हम पूरा मिला के, रुकिए एक मिनट, ये जो सिंगल एक ऐसे कॉइन जैसा दिख रहा है इसको हम थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन बोलते हैं। लेकिन ये जो जब इसका लेयर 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 ऐसे हो जाता है, इसको हम मिला के क्या बोलते हैं, ग्रेनम बोलते हैं। यहाँ पे ईटीएस होता है कहाँ पे, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में। इसको हम फोटोसिंथेसिस वाले चैप्टर में करेंगे। हाँ देखिए यहाँ पे ये भी डबल लेयर में मतलब सेल ऑर्गेनेल है, एक आउटर मेम्ब्रेन होता है, एक इनर मेम्ब्रेन। यहाँ पे पिगमेंट पाए जाते हैं थाइलाकॉइड, मैंने अभी आपको बताया ना पिगमेंट कहाँ पे पाए जाते हैं, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे, तो यही है, यह है पिगमेंट। और पिगमेंट ग्रुप को हम क्या बोल देते हैं, क्वांटासोम बोल देते हैं। और फ्रेंड्स इसमें जो ये दोनों को जो अटैच करने का काम करता है दो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन को, उसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा लेमिली। और इसमें जो मटेरियल भरा होता है वो ल्यूमेन स्ट्रोमा, सॉरी जो इसमें मटेरियल होता है वो स्ट्रोमा होता है, और ल्यूमेन का पीएच लो होता है। ये देखिए यहाँ पे राइबोसोम भी पाया जाता है। ये भी देख लीजिए फ्रेंड्स, जो हमारा स्ट्रोमा होता है यहाँ पे आरएनए, डीएनए, राइबोसोम, इसका प्रोटीन सिंथेसिस यहाँ पे होता है। और जो स्ट्रोमा में ही डार्क रिएक्शन भी होता है, जो कि सिंथेसिस ऑफ सीओ2 भी यहाँ पे होता है। देखिए फ्रेंड्स लास्ट है हमारा साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल। अब यहाँ से आपको एक चीज़ याद रखना है, कभी-कभी आपसे क्या पूछा जाता है कि कौन सा सेल ऑर्गेनेल डबल मेम्ब्रेन है। वैसे मैंने आपको बता दिया, फिर भी आप एक बार इसको देख लीजिए ताकि याद कर लीजिए अच्छे से। और कौन सा मेम्ब्रेन सिंगल मेम्ब्रेन होता है, कौन सा सेल ऑर्गेनेल सिंगल मेम्ब्रेन होता है, कौन सा डबल मेम्ब्रेन होता है, और कौन सा नॉन मेम्ब्रेनस बाउंड ऑर्गेनेल्स होता है। तो देखिए friends, single membrane bound organelle क्या है, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, peroxisome, glyoxysome, vacuole, spherosome, flagella, cilia, ये सब क्या होते हैं, cell single membrane bound organelle होते हैं। लेकिन डबल मेम्ब्रेन में हमारा तीन सेल ऑर्गेनेल आता है, जिसमें आता है हमारा न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड। मैंने आपको तीनों का स्ट्रक्चर दिखाया ताकि आपको स्ट्रक्चर से आप उसको कनेक्ट कर पाएँ कि तीनों में जो है डबल मेम्ब्रेन होता है। देखिए इस तरह से कुछ ऐसे जो है हमारा, सॉरी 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 एक सेकेंड, ऐसे करके था हमारा न्यूक्लियस, यानी यहाँ पर भी डबल मेम्ब्रेन हो गया। फिर ऐसे करके हमने देखा क्या, माइटोकॉन्ड्रिया, फिर हमने प्लास्टिड भी देखा, वहाँ वहाँ पर भी डबल मेम्ब्रेन। तो फ्रेंड्स डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर में हमारा न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड हो जाएगा। और जो नॉन मेम्ब्रेनस है वो होता हमारा जिसमें मेम्ब्रेन नहीं पाया जाता, ribosome, centriole, nucleolus, eukaryotic cell and plant and animal cell.
चलिए फ्रेंड्स अब क्वेश्चन कर लेते हैं थोड़ा सा। ओह सॉरी, राइबोसोम भी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। First discovered by Palade. Friends ribosome सबसे पहले पैलाडे के द्वारा ढूंढा गया था। Present in both prokaryote and eukaryote, ये दोनों में पाया जाता है। इसका फीचर क्या है फ्रेंड्स? सॉरी मैंने शायद प्रोटीन, सॉरी एक सेकेंड, मैंने प्रोकैरियोट में शायद राइबोसोम बोल दिया था या आरएनए। फ्रेंड्स मैं हमेशा आरएनए और राइबोसोम में थोड़ा सा कंफ्यूज रहती हूँ, तो अगर मैंने वहाँ पे ये बताया हो कि प्रोकैरियोट में राइबोसोम नहीं पाया जाता है तो आप प्लीज़ याद रख लीजिए, उसको करेक्ट कर लीजिए कि राइबोसोम प्रोकैरियोट यूकैरियोट दोनों में पाया जाता है, तो शायद क्लियर हो गया होगा। देखिए फ्रेंड्स इसका फीचर क्या है, आरएनए प्लस प्रोटीन, इसको हम क्या बोलते हैं, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन। स्मॉल साइज ऑर्गेनेल होता है, लोकेशन का क्या होता है, साइटोप्लाज्म, यानी साइटोप्लाज्म में ही पाया जाता है, नॉन मेम्ब्रेनस होता है, और ये organelle present in both mitochondria and chloroplast, यानी ये दोनों में पाया जाता है। फ्रेंड्स ये सब नहीं, ये हाई लेवल चला जाएगा। देखिए एक लास्ट पॉइंट रह गया, इंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम। कभी-कभी ये पूछ लेता है कि इंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम में कौन-कौन से सेल ऑर्गेनेल्स आते हैं। देखिए इसका डिफिनीशन ये है कि group of cell organelle connected together, यानी ऐसा सेल ऑर्गेनेल का ग्रुप जो कि साथ-साथ कनेक्टेड होते हैं स्ट्रक्चरली एंड फंक्शनली, यानी वो स्ट्रक्चर और फंक्शन से दोनों मतलब कनेक्ट रहते हैं, ऐसे सेल ऑर्गेनेल्स, उसको हम क्या बोलते हैं, इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम, जिसमें आता है हमारा endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, vacuole. तो आप बस इतना याद रखना कि इंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम में कौन-कौन आता है। तो फ्रेंड्स वहाँ पे आता है हमारा endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, vacuole, इसको आप ध्यान रखना। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन कर लेते हैं यहाँ पे, सॉरी सॉरी, देखिए क्वेश्चन एक, देखिए हम वायरस के बारे में अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Which of the following can be made into crystal. तो फ्रेंड्स अगर आप वायरस के बारे में पढ़े होंगे तो आपको इतना पता होगा लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच के ये कड़ी होता है और उस, उसकी क्या-क्या शर्तें होती हैं, ये भी हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो अभी के लिए आप इतना जान लीजिए कि क्रिस्टलाइज किसका किया जाता है, वायरस का, इसका क्रिस्टलाइजेशन किया जाता है। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है। देखिए सॉरी, देखिए फ्रेंड्स मैंने क्वेश्चन को हिंदी में भी रखा है, मैं, मुझे हिंदी वाला थोड़ा कम समझ में आता है तो इंग्लिश वाला भी मैं हिंदी में पढ़ के बता दूंगी, तो उतना आप समझ जाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है कि किसे क्रिस्टल में बनाया जा सकता है, एक वायरस, तो ऐसे करके आप इसको पढ़ लेना फ्रेंड्स, प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कर देना।
देखिए देखिए मैंने इसको आपको खूब अच्छे से समझाया था अभी, और मैंने आपसे बोला था कि क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप देख लीजिए कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा। A cell will swell up, cell will swell up, एक सेल स्वेल कब कर जाएगा? The concentration of water molecule in the cell is higher. आप बस ध्यान देना, water molecule in the cell is higher. ये हमारा सेल है, ये हमारा मीडियम है, सेल का कंसंट्रेशन ज़्यादा है। अगर सेल का ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है मीडियम का कंसंट्रेशन क्या होगा, कम होगा। इसका ज़्यादा है, मीडियम का कम है। तो आप बताइए डिफ्यूजन किस तरह से होता है? डिफ्यूजन हमेशा या ऑस्मोसिस हमेशा higher region to lower region होता है, ऐसे higher region to lower region होगा। तो आप खुद बताइए कि सेल जो है स्वेल अप कब करेगा? अगर सेल इज हायर, मतलब water molecule in cell is higher, अगर सेल में वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा होंगे यानी वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी then the water molecule in the surrounding यानी मीडियम से, तो अंदर का मटेरियल बाहर आएगा, यानी हमेशा osmosis higher region to lower region होता है, तो अंदर का मटेरियल बाहर आ जाएगा। जब अंदर का मटेरियल बाहर आ जाएगा तो क्या सेल फूल जाएगा? ऐसा होगा क्या? ये फूलेगा नहीं, ये श्रिंक कर जाएगा। मैंने आपको बताया था ना, ये श्रिंक कर जाएगा। अगर बाहर का कंसंट्रेशन कम है तो अंदर का जो भी मटेरियल वो बाहर आएगा तो सेल श्रिंक कर जाएगा। लेकिन यहाँ पे तो ये स्वेलअप का पूछ रहा है, यानी कब स्वेल करेगा। तो concentration of water molecule in the surrounding medium is higher. अब देखिए दूसरा सेकेंड केस देखिए आप, सेकेंड केस ये है हमारा, the concentration of water molecule in the surrounding medium, medium is higher. अब ये हमारे सराउंडिंग में कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यहाँ क्या है, कंसंट्रेशन ज़्यादा है, लेकिन अंदर कंसंट्रेशन कम है। अब फ्रेंड्स बाहर का जो मटेरियल है वो अंदर जाएगा, क्योंकि हायर टू लोअर जाएगा, बाहर से अंदर जाएगा, तो क्या होगा, cell will swell up, cell क्या हो जाएगा, स्वेल कर जाएगा। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ नेक्स्ट देखिए, cell of water molecule same, same आ गया, क्या हो गया, आइसोटोनिक सॉल्यूशन हो गया। सेल ना तो फूलेगा ना तो पचकेगा, यानी ना तो वो सेल अप करेगा ना ही श्रिंक करेगा। और ये देखो, concentration of water molecule doesn't matter. अरे भैया हमने तो ये तो पढ़ा था ना कि कंसंट्रेशन ऑफ वाटर जो है वो मॉलिक्यूल पे डिपेंड करता है, वो इसी बात पे तो डिपेंड करता है कि उसमें कौन सा, मतलब कौन सा मटेरियल कितनी मात्रा में प्रेजेंट है। तो ये तो होने से रहा और ये भी होने से रहा, क्योंकि यहाँ तो सेम हो गया। कंफ्यूजन इन दोनों में हो सकता है, लेकिन मैंने आपको अच्छे से क्लियर कर दिया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आप हिंदी में पढ़ लीजिएगा फ्रेंड्स प्लीज।
नेक्स्ट है हमारा chromosome are made up of, chromosome किससे मिलकर बना होता है? डीएनए से, प्रोटीन से, डीएनए प्रोटीन से, आरएनए से। तो इसमें तो कुछ समझाना ही नहीं, मैंने आपको बताया था क्रोमोसोम डीएनए एंड प्रोटीन दोनों से मिलकर बना होता है। तो ओनली प्रोटीन ओनली डीएनए गलत हो जाएगा, ये हो जाएगा DNA and protein. Next question है हमारा, which of the following option are not a function of ribosome. Ribosome का फंक्शन क्या नहीं है? इट विल हेल्पफुल, यानी it help in manufacture of protein molecule. ये जो है प्रोटीन के मॉलिक्यूल में हेल्पफुल होता है, सही है। It will help in manufacture of enzyme, ये भी करेक्ट है। It help in manufacture of hormone, जब भी बात आ जाएगी हार्मोन की तो ये गलत। It help in manufacture of starch molecule, ये भी गलत। फ्रेंड्स जो हमारा राइबोसोम होता है ये प्रोटीन मॉलिक्यूल और एंजाइम इसके सिंथेसिस में हेल्पफुल होता है। तो हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे नाट पूछा, ध्यान देना यहाँ पे नाट पूछा है, इसलिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड एंड फोर्थ सी। देखिए ये हिंदी में है, सॉरी, यह है फ्रेंड्स हमारा question number five, which of these is not related, not related to endoplasmic reticulum, यानी ई आर से रिलेटेड क्या नहीं है यहाँ पे। देखिए it behave as transport channel for protein between nucleus and cytoplasm, not related पूछ रहा है तो it behave as transport channel, इसको तो हमने पढ़ा था, ये सही है। It transport material between various organ in cytoplasm, ये भी सही है। It can be site of energy generation, अब देखो एनर्जी जनरेशन के बारे में मैंने आपको इतना चिल्ला चिल्ला के बताया था, जो एनर्जी जनरेशन है वो किसके द्वारा होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा होता है, इसीलिए हम उसको आ, क्या बोलते हैं, पावर हाउस ऑफ सेल बोलते हैं। पह-, सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी का सिंथेसिस करती है, फिर एटीपी जो है वो एनर्जी जनरेशन करता है। यानी यहाँ जो साइट ऑफ एनर्जी जनरेशन है वो हमारा एटीपी है और एटीपी का सिंथेसिस कौन करता है, माइटोकॉन्ड्रिया। तो friends it can be site of energy generation, यही हमारा नॉट रिलेटेड, क्योंकि ये तो माइटोकॉन्ड्रिया या एटीपी से रिलेटेड है। It can be site for some biochemical activities of cell, ये सही है। तो फ्रेंड्स इस तरह से क्वेश्चन आएँगे, अगर आपको मतलब सब कुछ क्लियर होना चाहिए। अब यहाँ पे नाट पूछ लिया, अब आप यहाँ पे कौन सा नाट लगाते हैं अगर ये आपको नहीं पता होता, लेकिन अब आपको ये पता हो गया कि एनर्जी, एनर्जी जनरेशन तो माइटोकॉन्ड्रिया करता है, फिर यानी ये इंडोप्लाज्मिक यहाँ पे नहीं करेगा। तो इस तरह से हमको क्वेश्चन को टैकल करना होता है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा Following are a definition of osmosis. हमको यहाँ पे ऑस्मोसिस का डिफिनीशन बताना है और जहाँ तक मैं उम्मीद करती हूँ आपको ऑस्मोसिस का डिफिनीशन रट गया होगा। देखिए, movement of water molecule from region of higher concentration to lower concentration through a semi permeable membrane. तो फ्रेंड्स हमने यही पढ़ा था, region of higher concentration to lower concentration, यानी यही हमारा सही हो जाएगा। देखिए, movement of solvent molecule from its higher concentration to lower, एक सेकंड फ्रेंड्स, हायर को देख के ओनली मत लगा देना हायर कंसंट्रेशन टू लोअर। यहाँ पे देखिए वाटर का है, यहाँ सॉल्वेंट का है, सॉल्वेंट है, सोल्यूट है, तो आप बस इतना ही देख के गलत कर सकते थे कि यहाँ पे सॉल्वेंट और सोल्यूट की बात नहीं होती है, यहाँ पे वाटर की बात हो रही है। ऑस्मोसिस हमेशा किसका होता है? ऑस्मोसिस सॉल्वेंट सोल्यूट का नहीं, वाटर को होता है हमेशा। इसलिए हमने पढ़ा था कि डिफ्यूजन तो डिफ्यूजन के थ्रू होता है वाटर ट्रांसपोर्ट, सॉरी मतलब वाटर का डिफ्यूजन होता है, लेकिन उसको एक स्पेशल नाम दिया गया है ऑस्मोसिस। तो इसलिए आप हमेशा यह बोलेंगे कि मूवमेंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, तो इसको फ्रेंड्स आप ध्यान रखना। देखिए नेक्स्ट है हमारा, sorry sorry plasmolysis in a plant cell is defined as. Plasmolysis जो है प्लांट सेल में किस तरह से डिफाइन किया जाता है, यानी प्लाज्मोलिसिस क्या होता है आपको इसका डिफिनीशन बताना है। Break down of plasma membrane in hypotony medium, break down lysis नहीं, ब्रेक डाउन को नहीं बोलते हैं। Shrinkage of cytoplasm in hypertonic medium. Friends ये पॉइंट मैंने वहां पे मिस कर दिया, कोई नहीं, लेकिन आप देखिए हमको जरूरी नहीं सब कुछ वहां से मिल जाए, हमको कुछ कुछ चीजें क्वेश्चन से भी सीखने को मिलती है। तो आप देखिए जब भी हमारा श्रिंकेज होता है सेल का, shrinkage of cytoplasm in hypertonic medium, उसी प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, प्लाज्मोलिसिस बोलते हैं। यानी प्लाज्मोलिसिस क्या है, shrinkage of cytoplasm in hypertonic medium. तो इसको आप ध्यान रखना। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पे न्यूक्लियर प्लाज्म बोल देंगे तो वो न्यूक्लियस हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे हमको साइटोप्लाज्म, क्योंकि सेल की बात होती है तो सेल में साइटोप्लाज्म होता है हमारा, वो न्यूक्लियस की बात हो जाएगी, इसलिए श्रिंकेज ऑफ न्यूक्लियोप्लाज्म नहीं होगा। देखिए which of the following are covered by a single membrane, किसमें सिंगल मेम्ब्रेन होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में डबल मेम्ब्रेन, लाइसोसोम, प्लास्टिड में डबल मेम्ब्रेन। लेकिन फ्रेंड्स हमारा जो वैक्यूल होता है इसमें डबल मेम्ब्रेन नहीं होता है, इसको आप ध्यान रखना। हमने ऐसे तो देखा था सेल के अंदर में वैक्यूल था तो वो डबल मेम्ब्रेन नहीं होता है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा out of the false, find out the false statement. यहाँ पे हमको फॉल्स स्टेटमेंट बताना है। Nucleus is involve with the formation of लाइबो lysosome, यानी न्यूक्लियस जो है वो लाइसोसोम के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होता है, ये हमको बताना है। तो फ्रेंड्स क्या आपने ऐसा कुछ पढ़ा था, न्यूक्लियस लाइसोसोम के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होता है? वहाँ तो हमने कुछ और ही पढ़ा था ना, वहाँ पे हम क्या पढ़े थे, यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए फ्रेंड्स गोल्गी बॉडी, या फिर इसी को हम क्या बोलते हैं, गोल्गी अपरेटस। तो गोल्गी अपरेटस लाइसोसोम के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होता है, इसलिए यहाँ पे यही गलत हो जाएगा। Nucleus, mitochondria, plastid have DNA, hence they are able to make their own protein. Friends मैं आपको बताना ही भूल गई, ये अभी हाल ही में जो एनवीएस का पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था और एज it is ऐसे ही ऑप्शन, ऐसे ही क्वेश्चन सब कुछ पूछा था उसमें। Mitochondria is said to be power house of cell, ये भी सही। साइटोप्लाज्म कॉल्ड प्रोटोप्लास्ट, ये भी सही। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं थर्टी क्वेश्चन लाई थी, लेकिन आप जो है मैं यहाँ पे दस ही क्वेश्चन कराऊँगी। बाकी हम एक बार जब पूरा एनसीईआरटी कवर हो जाएगा फिर हम देखेंगे, वहाँ पे क्वेश्चन ही क्वेश्चन करेंगे। जितना भी टॉपिक रहेगा सभी रिले-, सभी टॉपिक से डेढ़ सौ, दो सौ क्वेश्चन, तीन सौ क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ताकि हमारा एक भी क्वेश्चन बाहर से ना आए। देखिए find out the correct statement, हमको यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है। Enzyme packed in lysosome are made through R E R. तो फ्रेंड देखिए मैंने आपको लाइसोसोम पढ़ाते समय बताया था, वहाँ पे जो एंजाइम होता है जो कि डाइजेशन का काम करता है वो लाइसोसोम के आर ई आर द्वारा बनता है, यानी इसका जो फॉर्मेशन होता है वो आर ई आर के द्वारा होता है। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए rough and endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum produce lipid and protein, देखो रेस्पेक्टिवली दे रहा है, यानी रफ, रफ इंडोप्लाज्मिक यानी आर ई आर लिपिड का फॉर्मेशन और इस एस ई आर प्रोटीन का, ये उल्टा रख दिया है। आर ई आर प्रोटीन का सिंथेसिस करता है और इंडोप्लाज्मिक यानी एस ई आर जो है वो लिपिड का करता है, तो यहाँ पे ये उल्टा लिख दिया है। Endoplasmic reticulum is related to destruction of plasma membrane, नहीं। ये देखिए friend nucleoid is present inside the nucleoplasm of eukaryotic cell, ये भी सही है। सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पे फ्रेंड्स हमको करेक्ट सेंटेंस बताना था, तो करेक्ट सेंटेंस हमारा ये हो जाएगा, ये हमारा गलत है। ये देखिए दे, दे रहा है कि endoplasmic reticulum is related to destruction of plasma membrane, तो ये गलत है। और nucleoid is present inside the nucleoplasm of eukaryotic cells, उसको न्यूक्लियोइड नहीं बोलते हैं, वो तो हमारा न्यूक्लियोप्लाज्म होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये हमारा न्यूक्लियोइड हम इसको प्रोकैरियोट में बोलते हैं, तो इसको आप ध्यान रखना फ्रेंड्स। तो देखिए हमारे पास बहुत सारा क्वेश्चन है, आप इस पीडीएफ को success active mind Telegram channel से जाके देखिएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा, बाकी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा, यहाँ पे आंसर भी है। तो आपको मैंने सारा कुछ बता ही दिया है। ये देखिए यहाँ पे ये organelle play a crucial role in detoxifying many poisonous, तो इसमें मैंने आपको एस बताया ही था। बाकी देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा यहाँ पे कम से कम ये थर्टी क्वेश्चन है यहाँ पे।
ये देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, ये क्या हो गया, कोई नहीं, ये ब्लर हो गया है, ये पीडीएफ में सही हो जाएगा, आप इसका टेंशन मत लेना। फिर यहाँ से देखिए आप एनसीईआरटी की रीडिंग भी कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने एनसीईआरटी का जो पीडीएफ है यहाँ पे उसको अटैच कर दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में यहीं तक, बाकी का देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए all the best friend, be happy, be positive. Please feedback देना मत भूलिएगा अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो।